बहुत समय पहले की बात है, एक छोटे से गांव में एक बुढ़िया रहती थी। उसका नाम धन्या था और उसकी आंखों में विशेष चमक थी। धन्या गांव वालों के बीच में बहुत ही प्रिय थी, क्योंकि उसकी कहानियां हमेशा सुनने लायक होती थीं। हर शाम गांव के लोग धन्या के घर आकर उसकी कहानियों का आनंद लेते थे। एक दिन गांव में एक युवक नामक राज ने धन्या से कहा।
धन्या दादी, आपकी कहानियां बहुत अच्छी होती हैं, पर मैंने कभी सोचा है कि यह कहानियां हमें कुछ सीखने का संदेश कैसे दे सकती हैं।
राज बेटा, हर कहानी में कुछ सीख छुपी होती है, बस हमें उसे समझना होता है। तो सुनो बेटा, बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में एक बड़ा सा पेड़ था। उस पेड़ पर एक आलसी बंदर रहता था जिसका नाम बोब था। बोब दिन भर सोता रहता था और किसी काम में भी अधिक रुचि नहीं लेता था। यहाँ एक महत्वपूर्ण संदेश है। राज बेटा, क्या तुमने सुना? क्या तुम जानते हो कि बोब ने अपनी आलसी आदतों के चलते क्या नुकसान उठाया?
नहीं धन्या दादी, मैं नहीं जानता, कृपया बताइए।
तब मैं तुम्हें बताती हूँ, धन्या ने कहा और फिर कहानी में बढ़ावा दिया। एक दिन गांव में एक बड़ा तूफान आया। सभी जानवर अपनी जिंदगी की रक्षा के लिए कुछ न कुछ करने लगे, पर बोब वहीं था, आलसी बैठा हुआ। राज बेटा, यह दिखाता है कि आलसीपना और कामचोरी कितना बड़ा नुकसान पैदा कर सकता है। कहानी का सीख ये है कि हमें हमारी आलसी आदतें छोड़नी चाहिए और हमें हमेशा काम में रुचि लेनी चाहिए।
धन्यवाद दादी, यह सचमुच में एक अच्छी कहानी थी। यह सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है धन्या दादी, कृपया आगे बताएं।
फिर गांव में एक औरत रहती थी जिनका नाम सारा था। सारा गांव की सबसे मेहनती और सबसे सहानुभूति औरत थी। वह गांव वालों की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहती थी। सारा जब भी किसी की मदद करती थी, उसे बहुत अच्छा लगता था। एक दिन उसने गांव के एक गरीब परिवार की मदद की और उन्हें एक सुखद जीवन देने का निर्णय लिया।
यह तो सचमुच में अच्छी बात है धन्या दादी। कहानी का सिरा तो कुछ ऐसा है कि हमें दूसरों की मदद करना चाहिए और सहानुभूति से जीना चाहिए।
राज बेटा, मेरी कोशिश यही रहती है कि मेरी कहानियां सुनकर लोग न केवल मनोहर हों, बल्कि उन्हें जीवन में सही दिशा मिले।